हेलो दोस्तों, आज बेस्ट जो है मल्टी एसेट फंड लेकर मैं आ गया हूँ और इस मल्टी एसेट फंड में किस फंड को लिया है ये चीज़ भी मैं यहाँ पर बताऊंगा, लेकिन उससे पहले इस फंड का फुल इंफॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट मैं लेकर आ गया हूँ और इसके बारे में आपको जानना काफ़ी आवश्यक होगा। तो जब मैं इस म्यूचुअल फंड के बारे में वीडियो बना रहा हूँ, जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, उस समय इस best multi asset fund का एनएवी यूनिट, यानी मैं जिस फंड को लिया हूं उस फंड का तो नाम यहाँ दूंगा ही, लेकिन उससे पहले इसका फुल रिव्यू कर लेता हूं। तो अभी के डेट में, अभी के टाइम में इस फंड का एनएवी प्राइस एक सौ उनचास रुपया बत्तीस पैसा है। तो इस फंड का एनएवी प्राइस यानी एक यूनिट की कीमत एक सौ उनचास रुपया बत्तीस पैसा है। इस म्यूचुअल फंड को कस्टमर के तरफ से फाइव स्टार की रेटिंग मिली हुई है, यानी यह फंड काफ़ी बेहतरीन म्यूचुअल फंड है, यानी इसीलिए इसे फाइव स्टार की रेटिंग कस्टमर ने दी है। अब बात कर लेते हैं फंड साइज की। तो इस म्यूचुअल फंड में अभी तक लोगों ने एसआईपी के माध्यम से लगाए या लमसम के माध्यम से लगाए, तो अभी तक लोगों ने इस म्यूचुअल फंड में 2725 करोड़ रुपया लगा दिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं कि इसमें यदि कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो कितना कर सकता है। तो इस म्यूचुअल फंड में मिनिमम एसआईपी आप एक हज़ार रुपया से भी शुरू कर सकते हैं। एसआईपी का मतलब होता है सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, यानी महीने के मान लेते हैं कि आप 20 तारीख को फिक्स कर दिए कि मेरा एक हज़ार रुपया हर महीने कट जाए, तो हर महीने के 20 तारीख को आपका एक हज़ार रुपया ऑटोमेटिक इस म्यूचुअल फंड में आपके खाते से कटकर चला जाएगा, जिसको एसआईपी बोलते हैं, सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। तो एसआईपी इसमें मिनिमम एक हज़ार से कर सकते हैं और मैक्सिमम जितना चाहे कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि लमसम, जिसको वन टाइम इन्वेस्टमेंट बोला जाता है, यानी एक मुश्त आपके पास कुछ मोट पैसे हैं और आपने सोचा कि इसको इन्वेस्ट करके और छोड़ दूं, तो इसमें मिनिमम लमसम आप पाँच हज़ार रुपये से कर सकते हैं। पाँच हज़ार से कम इसमें लमसम इन्वेस्टमेंट नहीं होगा। अब बात कर लेते हैं कि लोगों ने 2725 करोड़ रुपया तो इस फंड में लगा दिया, लेकिन इस 2725 करोड़ रुपया को इस कंपनी के फंड मैनेजर पैसे कहाँ लगाए हैं, यानी होल्डिंग। तो होल्डिंग की बात किया जाए तो इस म्यूचुअल फंड का होल्डिंग इक्विटी सेक्टर का है और इक्विटी सेक्टर के डिफरेंट डिफरेंट यानी अलग अलग कंपनियों में इसके पैसे इन्वेस्टमेंट है और अभी तक तीस कंपनियों में इस म्यूचुअल फंड के पैसे को लगाया गया है। अब बात कर लेते हैं होल्डिंग एनालिसिस की। तो इस म्यूचुअल फंड का होल्डिंग एनालिसिस देखा जाए तो इक्विटी में बावन पॉइंट एक परसेंट का इन्वेस्टमेंट है, वहीं डेप्ट में 9.6% का इन्वेस्टमेंट है और यदि कैश देखा जाए तो इसका कैश जो है 24.1% है। यानी इस म्यूचुअल फंड में इक्विटी में लगभग 50% यानी बावन पॉइंट एक परसेंट का इन्वेस्टमेंट है और डेप्ट यानी गोल्ड बॉन्ड और सरकारी ट्रेजरी ये सब में जो है 9.6% का इन्वेस्टमेंट है और कैश 24.1% रखा गया है। तो कैश तो काफ़ी रखा गया है, लेकिन कैश रखने के बावजूद भी यह म्यूचुअल फंड बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रहा है। तो कैश इसलिए रखा जाता है कि कंपनी में किसी भी तरह के यदि कोई परेशानी, दिक्कत, समस्या आती है तो उस समस्या का समाधान करने के लिए, कंपनी के उतार चढ़ाव को मैनेज करने के लिए भी कैश रखा जाता है। या बहुत सारे फंड मैनेजर उस पैसा को इसलिए रखते हैं कि पैसे सेफ है, कैश के रूप में है, और जैसे ही कोई अच्छा खासा फंड, अच्छा खासा सेक्टर जहां से अच्छी रिटर्निंग बन रही होगी तो वहां तुरंत इसको इन्वेस्टमेंट किया जाएगा और कम समय में बेहतर रिटर्निंग बना करके और आपको प्रॉफिट दिया जाएगा। तो इसलिए भी कैश रखा जाता है। अब बात कर लेते हैं कि कोई इसमें यदि इन्वेस्टमेंट करता है तो उसको कहाँ कहाँ कितना चार्ज देना पड़ेगा। तो देखिए एक्सपेंस रेशियो 0.61% है, exit load 1% within 1 year और स्टैम्प ड्यूटी 0.005%। एक्सपेंस रेशियो जो होता है वह फंड मैनेजर का फीस होता है और एग्जिट लोड पेनाल्टी है और stamp duty charge processing charge है, डॉक्यूमेंट प्रोसेसिंग चार्ज। तो देखिए एक्सपेंस रेशियो और स्टैम्प ड्यूटी चार्ज को कैसे लिया जाता है। तो जब भी कोई व्यक्ति इन्वेस्टमेंट करता है, 1000 करे, 5000 करे, चाहे जो भी अमाउंट करता है, तो जो भी इन्वेस्टमेंट करता है तो उसको उसके बदले एनएवी अलॉटमेंट होती है, तो उसी एनएवी में ही सेट करके एक्सपेंस रेशियो और स्टैम्प ड्यूटी चार्ज को काट लिया जाता है। वहीं एग्जिट लोड एक पेनाल्टी के रूप में वसूला जाता है कि यदि एक साल के पहले आप अपना पैसा निकाल रहे हैं तो एग्जिट लोड 1% देना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं टैक्स का। तो इस म्यूचुअल फंड में यदि कोई इन्वेस्टमेंट करता है और इन्वेस्टमेंट डेट के एक साल के अंदर पैसा निकाल रहा है तो उसको 20%, उसके प्रॉफिट पे 20% टैक्स वसूला जाएगा। और यदि एक साल के बाद निकालता है जो उसका प्रॉफिट बनेगा उस पर 12.5% उससे टैक्स वसूला जाएगा। अब बात कर लेते हैं रिटर्निंग की। तो इस म्यूचुअल फंड ने 5 सालों में 31.9% का रिटर्निंग दिया है, 3 सालों में 26.6% का रिटर्निंग दिया है और एक साल में 50% यानी 50.14% का रिटर्निंग, 50.14% का बेहतरीन रिटर्निंग निकाल के इस म्यूचुअल फंड ने दिया है। तो ओवरऑल इसका रिटर्निंग भी, भी काफ़ी अच्छा है, होल्डिंग भी काफ़ी बेस्ट है। तो अब जान लेते हैं कि यह फंड कौन सा है। तो यह फंड जो होने वाला है वह क्वांट के तरफ से होने वाला है, quant multi asset fund direct growth. तो यही है क्वांट मल्टी एसेट फंड जिसके बारे में अभी तक मैं बात किया हूं। तो यह फंड जो है आपको कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और यदि इस चैनल पर पहली बार आए हैं और आपको वीडियो पसंद आया हो तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला इंटरेस्टेड वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। तो चलिए मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।